स्वागत है आपका mayapuri cut पर। मैं हूं आपके साथ सृष्टि और आप देख रहे हैं mayapuri regional, जहां पर हम आप तक सिर्फ bollywood ही नहीं बल्कि punjabi, south और bhojpuri cinema यानी कि पूरे इंडियन सिनेमा की सारी अपडेट्स पहुंचाते हैं। So let's begin. Shahrukh Khan Kolkata international film festival में शामिल होने के लिए कोलकाता पहुंचे थे। कोलकाता में किंग खान का जोरदार स्वागत किया गया। एयरपोर्ट पर उनकी एक झलक देखने के लिए लोगों की भीड़ तक उमड़ पड़ी। इवेंट पर shahrukh khan के अलावा अमिताभ बच्चन, रानी मुखर्जी और जया बच्चन जैसे स्टार्स भी शामिल थे। वहीं फिल्मी सितारों के अलावा सौरव गांगुली भी के I F F में पहुंचे और इस दौरान उन्होंने shahrukh khan की जमकर तारीफ की। के I F F के मंच से shahrukh khan के बारे में बात करते हुए सौरव गांगुली ने कहा कि कोलकाता से shahrukh khan का संबंध फिल्मों के अलावा भी है। अगले कुछ महीनों में उनकी फिल्म थिएटर्स में रिलीज होगी और हमें यकीन है कि पुराना एस आर के जल्द ही देखने को मिलेगा। मलाइका अरोड़ा का moving in with Malaika show इन दिनों काफी चर्चा में है। इस शो में सेलेब्स अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को लेकर खुलकर बात करते हैं। शो के लेटेस्ट एपिसोड में कॉमेडियन भारती सिंह गेस्ट बनकर पहुंची। इस दौरान भारती ने उन ट्रोलर्स को करारा जवाब दिया जो मलाइका के कपड़े, फिजिक, उम्र को लेकर ट्रोल करते हैं। इसके अलावा वो अपनी ट्रोलिंग को लेकर भी बात करती हुई नजर आई। उन्होंने बताया कि वजन को लेकर वो घर पर भी ताने सुन चुकी हैं। टॉलीवुड स्टार रवि तेजा की मच अवेटेड फिल्म धमाका का दमदार ट्रेलर जारी हो चुका है। फिल्म का ट्रेलर काफी मासी है जिसमें दमदार एक्शन और डायलॉग्स देखे गए। रवि तेजा की फिल्म का ये ट्रेलर फैंस के बीच अच्छा खासा चर्चा में बना हुआ है। अब आप जल्दी जल्दी मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको इस फिल्म का ट्रेलर कैसा लगा। टॉलीवुड सुपरस्टार जूनियर एन टी आर की अगली फिल्म एन टी आर थर्टी के लिए दो एक्ट्रेसेस के बीच जंग देखी जा रही है। रिपोर्ट्स की माने तो janhvi kapoor पहले ही इस फिल्म के लिए हामी भर चुकी है। हालांकि अभी तक जानवी ने पेपर साइन नहीं किए हैं। वहीं रिपोर्टेडली रश्मिका मंदाना भी इस फिल्म के लिए रेस में लगी हैं। पंजाब की famous actress Sargun Mehta social media पर काफी पॉपुलर हैं और हमेशा ही एक्टिव रहती हैं। अब रिसेंटली सरगुन ने सोशल मीडिया पर अपनी कुछ blur and happy pictures share की हैं जो कि अब काफी वायरल हो रही हैं। इन पिक्चर्स में व्यूअर्स को सरगुन का लुक बहुत ज्यादा पसंद आ रहा है। How much would you rate her look? Do let me know in the comment section. Punjab की कटरीना कैफ से पूरे हिंदुस्तान की shehnaaz gill बनने के बाद शहनाज की पॉपुलैरिटी हद से ज्यादा बढ़ गई है। कोई भी रियलिटी शो हो, हर जगह शहनाज को जरूर इनवाइट किया जाता है। वहीं रिसेंटली शहनाज इंडियन आइडल के सेट पर अपने रिसेंटली रिलीज सॉन्ग घनी सयानी के प्रमोशन के लिए पहुंची थी, जहां की एक मजेदार वीडियो उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर की है।
Rani Chatterjee Bhojpuri जगत की टॉप एक्ट्रेसेस में से एक है। रानी अपनी एक्टिंग के साथ साथ अपने बेबाक अंदाज से फैंस के दिलों पर राज करती हैं। एक्ट्रेस का बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन देखकर सभी चौंक गए थे। हालांकि लंबे समय से भोजपुरी फिल्मों में नजर आ रही रानी अपने वजन को लेकर अब भी ट्रोलर्स के निशाने पर बनी रहती हैं। वहीं इस बात को दिल पर न लेते हुए एक्ट्रेस ट्रोलर्स को करारा जवाब देती हुई नजर आ रही हैं। एक्ट्रेस रानी ने अपने एक नए वीडियो के जरिए ट्रोलर्स पर तंज कसा है। एक्ट्रेस ने गोविंदा की फिल्म के गाने आंटी नंबर वन पर जमकर डांस किया है और कैप्शन में लिखा है कि आंटी शब्द को गाली मत समझो। आज mayapuri regional में बस इतना ही। आगे की सिनेमा से जुड़ी हर अपडेट के लिए stay tuned to our channel. इसी के साथ अगर वीडियो पसंद आए हो तो please like, share, subscribe and also don't forget to press the bell icon.